current affairs में मार्च का जो महीना है वो क्यों खास बन जाता है? ये सारे के सारे लोग जो थे विडो रीमैरिज के लिए काफ़ी ज़्यादा अप टू रहते थे और इन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम करा उस एरिया में, उस सेक्टर में। इंडिया आउट कैंपेन के थ्रू आप इन सारे लोगों को निकालिए हमारे देश से बाहर। ऐसी चीज़ों को, ऐसे पूरे कल्चर को बोला जाता है हॉर्टिकल्चर। सिर्फ पैसे के मामले की वजह से उन मूवीज़ को स्क्रीन नहीं मिल पाई, लेकिन वो मूवीज़ असली में बहुत अच्छी थी। Hello everybody, welcome to the Nexus 2.0 के current affairs के लेक्चर्स। I hope nexus 1.0 में आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया हो, जिसमें हमने जनवरी, फेब वगैरह सारा का सारा स्टार्टिंग से कवर किया था, पूरा पॉइंट जो है हमारा, ठीक है। उसमें हमने ये चीज़ें देखी थी कि जो भी current affairs हमारे जैन फेब में इंपॉर्टेंट रहते हैं, सारा का सारा हमने वापस से बहुत अच्छे से कवर किया था। अब जब हम बात करते हैं तो हम current affairs की बात करते हैं। current affairs में मार्च का जो महीना है वो क्यों खास बन जाता है, क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा और हम गेम को सीरियसली लेके चलने लगते हैं, ठीक है। मार्च में जो टॉपिक्स हम आज कवर करने वाले हैं वो आपकी स्क्रीन पर हैं, आप वीडियो को पॉज करिए, अच्छे से देखिए, पढ़िए, उसके बाद मैं आपको लेकर चलता हूं आगे पूरी क्लास में, ठीक है। तो सबसे पहला जो टॉपिक हमारे सामने आज है that is Jharkhand ने इंट्रोड्यूस करा इंडिया का पहला widow remarriage incentive scheme. Jharkhand ऐसा स्टेट बन गया था। विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना, जो भी औरतें विधवा हो जाती हैं उनकी वापस से शादी करवाने के लिए झारखंड की सरकार ने ये पूरी स्कीम निकाली है। इस स्कीम में जो भी वुमेन चूज करेगी कि मैं रीमैरी करना चाहती हूं after the death of their husband, उनको दो लाख रुपए मिलेंगे सरकार की तरफ से, ठीक है। ये इंसेंटिव है, ठीक है। सीएम कौन है? चंपई सोरेन, जो कि कहाँ के सीएम हैं? वो हैं झारखंड के सीएम। अब जो लड़के सिंगल बैठे हुए हैं उनका ऑब्वियसली यही रिएक्शन होगा, बट हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी। जो वुमेन है वो मैरिजेबल एज की होनी चाहिए, मतलब वो कम नहीं होनी चाहिए 18 से 21 से, ठीक है। तो ये चीज़ एक, जो वुमेन है वो कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उसके पास तो ऑब्वियसली सैलरी आ रही है, कोई पेंशनर नहीं होनी चाहिए, या फिर कोई ऐसी जो इनकम टैक्स भरती है ऐसी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये एप्लीकेशन सबमिट होगी और within one year from the date of remarriage आपको रीइंबर्समेंट मिल जाएगा। डेथ सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड करवाना है हस्बैंड का कि भैया तुम सही में विधवा हो कि नहीं, ठीक है। और विडो रीमैरिज एक्ट जो है 1856 में आया था, one of the earliest legislation जिसने रीमैरिज जो है उसको प्रमोट करा। जो राजा राम मोहन रॉय का नाम आप सभी ने सुना होगा, ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा, ये सारे के सारे लोग जो थे विडो रीमैरिज के लिए काफी ज्यादा अप टू रहते थे और इन्होंने काफी ज्यादा काम करा उस एरिया में, उस सेक्टर में, ठीक है। अगला, इंडियन नेवी ने कमीशन करा है आईएनएस जटायु। जैसा कि मैंने आपको जनवरी की ही पहली क्लास में ये बताया था कि लक्षद्वीप जो है वहाँ पर उसके सदर्न मोस्ट पार्ट पर है एक मिनिकॉय नाम का आइलैंड। ठीक, ये जो मिनिकॉय नाम का आइलैंड है लक्षद्वीप के सदर्न मोस्ट पार्ट पर, ये जो मिनिकॉय नाम का आइलैंड है, यहाँ पर क्योंकि वो एकदम सदर्न टिप है, साउथ में एकदम, तो क्या होता है, तो यहाँ से हम अगर मालदीव्स पर नजर रखना चाहें, मालदीव्स पर अगर हम नजर रखना चाहें तो काफी आसानी से हम मालदीव्स पर नजर रख सकते हैं। मालदीव्स पर हमें नजर रखने की जरूरत क्यों है? क्योंकि मालदीव्स में जो हमारे 71 सोल्जर्स का ट्रूप था, 21 सोल्जर्स का ट्रूप था, कभी 12 सोल्जर्स का भी ट्रूप बचा हुआ था, वो सारा का सारा मालदीव्स ने बोला कि इंडिया आउट कैंपेन के थ्रू आप इन सारे लोगों को निकालिए हमारे देश से बाहर। लेकिन हमको पता है कि आज नहीं तो कल मालदीव्स को हमारी ज़रूरत पड़नी है, इसीलिए ये अब क्या हुआ कि मालदीव्स जो है, मालदीव्स को क्योंकि हमने अब अपनी ही बाउंड्री पर उसको सेट कर दिया है आईएनएस जटायु जो कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर है, कभी भी कुछ भी गलत होता है मालदीव्स में हम यहाँ से रेडी रहेंगे। Towards enhancing operational capabilities point number one, and maritime domain की अवेयरनेस पॉइंट नंबर टू। यहाँ पर आईएनएस जटायु जो है मिनिकॉय आइलैंड पर कर दिया गया है स्थापित, मिनिकॉय आइलैंड। अब किस किस के नाम हमको याद रखने हैं जो कि उस इवेंट में प्रेजेंट थे? Name number one, two, three, ये तीन लोगों के नाम हमको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ तो ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। उसके बाद चलता हूँ मैं न्यू बेस। ये जो है नया बेस जो है सिर्फ 130 किलोमीटर दूर है। कहाँ से? Thuraakunu, the northern most island of Maldives. हमको ये भी इंपॉर्टेंट रखना है कि नदर्न मोस्ट आइलैंड क्या है, थुराकुनु। मतलब मिनिकॉय हो गया यहाँ पर, मान लो ये मिनिकॉय आइलैंड है और ये हो गया थुराकुनु, ये है इंडिया, ये है मालदीव्स। यहाँ पर सिर्फ 130 किलोमीटर की डिस्टेंस है। तो जो इंडिया का सदर्न मोस्ट है ये उनका नदर्न मोस्ट होगा, ठीक है। तो ऐसे ये पूरा बेस बनाया गया है। इंडियन नेवी के पास दिसंबर 2023 तक दो एयरक्राफ्ट कैरियर थे, आईएनएस विक्रमादित्य जिसका नाम एक ये है और आईएनएस विक्रांत ये दूसरा, ठीक है। अगली न्यूज़ पर चलते हैं। अगली न्यूज़ क्या बोलती है, केरला ने लॉन्च करा है इंडिया का पहला state run OTT platform. State government कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म चलाना चाहती है और उसका नाम रखा है उन्होंने ये सी स्पेस।
केरला के चीफ मिनिस्टर कौन है? Pinarayi Vijayan, again an important part in your preparation, जिन्होंने स्टेट का पहला प्लेटफॉर्म ओटीटी सी स्पेस कहां से लॉन्च करा? तिरुवनंतपुरम से लॉन्च करा। Kerala state film development corporation जो है वो के एस एफ डी सी इसको पूरा देखेगी। ये एम करती है शोकेस करने में क्या award winning films, short films, documentaries और अदर कंटेंट जिसने आज तक जो है वाइड रिलीज जिसको रिसीव नहीं हुई है और जिसके पास एक सिग्निफिकेंट आर्टिस्टिक और कल्चरल मेरिट है। मतलब कुछ ऐसी मूवीज होती है ना जो मतलब कि कहीं ज़्यादा रिकॉग्नाइज नहीं हो पाई या फिर किसी को जहाँ पर स्क्रीन्स मिलनी चाहिए थी, सिर्फ पैसे के मामले की वजह से उन मूवीज़ को स्क्रीन नहीं मिल पाई, लेकिन वो मूवीज़ असली में बहुत अच्छी थी। ऐसे केसेस में क्या होता है, ऐसे केसेस में हमको मिलता है ये। अब फर्स्ट फेज में सी स्पेस फीचर करेगा 42 फिल्म्स इंक्लूड करेंगे, जिसमें 35 फीचर फिल्म्स और 6 डॉक्यूमेंट्रीज और एक ही शॉर्ट फिल्म। तो क्वेश्चन इन सारी चीज़ों से बन सकते हैं। अब सी स्पेस जो है पर व्यू बेसिस पर ऑपरेट करेगा, मतलब जैसे कि आपने यूट्यूब पे देखा होगा पूरी पूरी ऑलमोस्ट सारी मूवीज डली हुई हैं, लेकिन वो मूवीज अगर आपको देखनी होंगी तो आपको उसके लिए देने पड़ते हैं पैसे, पैसे, रुपए। तो इसीलिए पर व्यू बेसिस आपको यहाँ पर सेवेंटी फाइव रुपीज़ देने पड़ेंगे और के एस एफ डी सी जो है fifty percent of the cost bear करेगा। ये सारा तक कोई खास इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं बनाता, ठीक है। टॉपिक नंबर फोर पर अगर मैं आऊँ तो इंडिया की पहली अंडर वाटर मेट्रो टनल जो है वो कोलकाता में हो गई है लॉन्च, ठीक है। हावड़ा मैदान से एस्प्लेनेड सेक्शन कंट्री का पहला अंडर वाटर ट्रांसपोर्टेशन टनल है। हुगली रिवर के नीचे ये कोलकाता को और हावड़ा को डिवाइड करता है। एट थर्टी मीटर जो है तीस मीटर गहरा deepest metro station in the country बन चुका है। कौन सा? हावड़ा मेट्रो स्टेशन, ठीक है। 3.8 किलोमीटर का स्ट्रेच है टोटल, अ, 4.8 किलोमीटर का, सॉरी 4.8 किलोमीटर का टोटल स्ट्रेच है हावड़ा मैदान से एस्प्लेनेड का, जो कि एक क्रूशियल सेगमेंट है ईस्ट वेस्ट मेट्रो कॉरिडोर का, connecting key areas including IT hub, Salt Lake, sector 5, ये सारी चीज़ें जो कि इंपॉर्टेंट एरियाज बन जाते हैं। ये 520 मीटर का स्ट्रेच जो है, जो अंडर द रिवर है, सिर्फ 45 सेकेंड्स में कंप्लीट करेगी, ठीक है। रिवर के जो चौड़ाई है ऑल टुगेदर, अगर मान लो ऐसे रिवर बह रही है, इस तरफ एस्प्लेनेड है, इस तरफ क्या है, हावड़ा मैदान। यहाँ पर जो चौड़ाई है 520 मीटर की है, जितनी चौड़ी हुगली नदी है इस टाइम पर। तो ये जो पार करने के लिए टाइम लगता था, पहले लोग बोट से जाते यार, पूरा ब्रिज का पूरा ट्रैफिक जाएगा, इससे अच्छा ये मेट्रो जो है ये पानी के नीचे से जाएगी, ठीक है, ये चीज़। अब अगला topic, national horticulture fair. National horticulture fair हॉर्टिकल्चर जो है एक ब्रांच है एग्रीकल्चर की, जो डील करती है garden crops, fruits, vegetables and ornamental plants. ये वर्ड हॉर्टिकल्चर कहाँ से आता है? हॉर्टस नाम का एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है गार्डन, या फिर कॉलरे जो है एक दूसरा पार्ट ये बन गया जिसका मतलब होता है कल्टीवेट। मतलब जो भी चीजें आप अपने घर के गार्डन में कल्टीवेट कर सकते हैं, ऐसी चीजों को, ऐसे पूरे कल्चर को बोला जाता है हॉर्टिकल्चर। ठीक, इसमें और भी चीजें इंक्लूड होती हैं, ओलेरीकल्चर जिसमें आप वेजिटेबल्स उगाते हो, पोमोलॉजी जिसमें आप फ्रूट उगाते हो, फिर फ्लोरिकल्चर जिसमें आप फ्लावर्स उगाते हो, फिर लैंडस्केप जिसमें आप कंस्ट्रक्टिंग मेंटेनिंग लैंडस्केप्स होती हैं। ठीक, Indian Institute of Horticulture Research जो है आई I H R, ये होस्ट कर रही थी तीन दिन का एक नेशनल हॉर्टिकल्चर फेयर। कहाँ? हेसरघट्टा की प्रेमाइसिस में, जो कि बेंगलोर में स्थित है। इसका थीम क्या था? Next generation technology led horticulture for sustainable development. अगले जनरेशन की टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए अगर हम हॉर्टिकल्चर को प्रमोट करेंगे तो आगे आने वाले सस्टेनेबल डेवलपमेंट के जो गोल्स हैं उसको ये अच्छे से मीट करेगा और फुलफिल भी करेगा। ठीक, अब इसने एस्टैब्लिश कब हुई थी ये पूरी बॉडी? 1967 में। I C A R I I H R, ये जो है ये applied strategic research horticulture crops में प्रॉपर इनकी रहती है। अब अगला टॉपिक, फ्रांस ने क्या करा? अबॉर्शन राइट्स दे दी हैं लोगों को, अपने पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में ही इंक्लूड कर दिया है उसको। हिस्टोरिकल मूव में फ्रांस ऐसी पहली कंट्री बन गया पूरी दुनिया में जिसने राइट टू अबॉर्शन को अपने कॉन्स्टिट्यूशन में डाल दिया। ये डिसीजन कब हुआ? एक special joint vote of both houses of the parliament, जिससे ओवर, ओवरवेलमिंग 780 वोट्स की मेजोरिटी मिली फेवर में और 72 ही बस अगेंस्ट में गए। ठीक है, ये एक वोटिंग रेशियो मैंने बता दिया। उसके बाद तो वर्सैलिस का पैलेस जो है, ट्रीटी ऑफ वर्सैलिस जहां हुई थी, वो पेरिस में, पेरिस के थोड़े से बाहर वर्सैलिस पैलेस जो है वहां पर ये पूरा काम हुआ, सारा वोटिंग प्रोसीजर हुआ। According to the amendment, abortion is a guaranteed freedom now in the country of France. ये एक गारंटीड फ्रीडम है फ्रांस में अबॉर्शन। ठीक है, यहां से तुम्हें समझने की जरूरत है। अब ये वोट जो है ये इंश्राइन करता है कि आर्टिकल 34 ऑफ द फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन, ये बन गया एक क्वेश्चन, फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से आर्टिकल में आएगा अबॉर्शन? ठीक है, कंडीशन जो है गारंटी करने की, रिकोर्स क्या है अबॉर्शन का, सारा का सारा इसमें दिया हुआ है। Women have had a legal right to abortion. 1974 में एक लॉ आया था, तब से उनके पास लीगल राइट तो थी, लेकिन उनके कॉन्स्टिट्यूशन में ये राइट मेंशन नहीं थी, ठीक है। अब इससे क्या है, जब कॉन्स्टिट्यूशन में डाल दी तो उनको एक लीगल प्रोटेक्शन मिल गई राइट की, और ये इंश्योर हो गया कि ये ऐसे इजीली ओवरटर्न नहीं हो सकता आगे किसी फ्यूचर गवर्नमेंट में, ठीक है। तो कब से थी, 1974 इज इंपॉर्टेंट, ये बन गया एक और क्वेश्चन, ठीक है, कि फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन में ये राइट कब से इंश्राइंड थी, कितनी पुरानी है, क्या है, ठीक है। अब उसके बाद अबॉर्शन राइट्स एक्टिविस्ट ने सेंट्रल पेरिस में क्या करा कि इस पूरे मूव के लिए गैदर हुए, चीयर हुए, अपलॉड हुए, पार्टी बनाई उन्होंने बढ़िया, एक जाइंट स्क्रीन पे माय बॉडी माय चॉइस करके बैकग्राउंड में सब लिखा और सारा का सारा इनका पार्टी हो गई, वहाँ पर सेलिब्रेशन हो गया, ठीक है। तो अब कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मैं अगले लेक्चर में करवाऊंगा काफ़ी अच्छे से, एंड आज के लेक्चर के लिए हम इसको यहीं पर रखते हैं, यहीं पर इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। जो आगे आने वाले लेक्चर होंगे उसमें हम मार्च पार्ट टू करेंगे एंड कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे, तो आप बिल्कुल साथ में रहें, stay tuned and I hope you will enjoy the coming lectures as well.